पुराने जगडे को लेकर पाशपॉली के अंतर गताने वाले 55 लाइबरी के पास एक आरूपी भतीचे ने अपने चाचा अशुक मिश्राम की देंडे से पिट-पिट कर हत्या कर दी पाशपॉली पुलिस ने आरूपी को गिरफता किया है आगे की जाचारी है आएदीन शहर में हत्याओं की घटनाएं भड रही है ऐसी ही एक हत्या की वारदा पाशपॉली पुलिस थाने के अंतर गताने वाले 55 लाइबरी 55 नगर में हुई है मृतक का नाम 40 साल का आशोक मेश्राम है जो परिसर के किसी मटन शौप में काम करता था कुछ दिन पहले आशोक और उसके भाई के बीश के से बात को लेकर जम कर छखड़ा हुआ था जिसमें आशोक ने अपने भाई की तोहिन कर दी इस बात को लेकर अशोक के भतीजे में काफी रोश व्याब था इसलिए आरोपी भतीजे ने अशोक मेश्राम को सबक सिखाने के लिए रात के सवादोबेजी के दौरान हाथ में लकड़ी का डंडाले का सीधे अशोक के जोपड़ी में गया और डंडे से अशोक की कारी मिलते हैं पाचपॉली पुलीस अपने दलबल के साथ घटना स्तल पर बहुची लाश को पोस्मार्टम के लिए अस्पताल रवाना किया गया आए दिन शर में हत्याओं की घटना में काफी जापा हुआ है इसी क्रम में आज पाचपॉली के अंतरगत आने वाले पंचिश अपने दलबल के साथ आयो है तो वही इस लाश को आप देख सकते हैं वह स्मार्टम के लिए उसको इस एंबुलेंस पे उस शरूप लिया लेके जा रहे हैं और लोग देख सकते हैं आपके कितने बड़े पैमाने पर यहां पे जो लोगों का होजिम उमर चुका है तो वही जो दिसरी और उसके मां का रोरो के हाल बुरा है अब फोड़ा जो लिए वही बखान था जहां में पर शोक नहीं चल सका लेकिन पर शोक मेश्रां जिसके हट्था हुई है यह मुत्व किसी मटन की बुकान में काम करता था आईसी जानकरी अफ़तक के मिली है पुलिस इदि गटना स्तल पर लोगों का हुजूम उमड चुका था इस घटना से क्षेत्र में खलबली मची हुई थी इस घटना के बारे में डिसीपी लोहित मतानी इन्होंने बीसीन टीम को जानकरी दी पारपाणी के अंतर गतानी वाले 55 में एक हट्या की घटना हुई थी अखिरकार ये हट्या क्यू की गई है इसके लिए आज हम डिसीपी लोहित मतानी साब के पास मैं पोच्छा हुए उसे जाना चेका मतारी सब जिस परकर से हट्या हुई है क्या कहना चले ये क्यू घटन है और उनके घर पर उनकी हत्या हुई है लकडी से सर पर मारका रत्या की गई है और इसके पीछे का कारण पुराना इनका कल विवाद हुआ था एक ही आजपास में ये लोग रहते हैं तो कल आपद में शिविगाड हुई थी उसका बदला लेने के लिए हत्या की गई गई ह है उसका खुद भतिजा ही आरोपी है और पुलिस इस दिशा में काम काज कर रही है पर और पुलिस थाने से कैमेरा परसन माइकल के साथ संजय मेरे इंबी से नियूज ना फूर